तो चले स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक और इस टॉपिक के बाद आप जो एक्सराइज 3.4 है उसे आप स्वाल्ब कर पाऊगे ठीक है तो यहां पर देखिए यह कौन सी एक्वेशन है क्या बोलते हैं हम लेनियर एक्वेशन और आपने प्रिवेश क्लास में आप पढ़कर आयो है इसे क्या बोलते हो इसे हम बोलते हैं क्वाड्रेटिक एक्वेशन अब मैं जो एक्स है उन्हें में रेप्लेस कर रहा हूं इन्हें हम क्या कहेंगे यह है ट्रिग्नो मेट्रिक एक्वेशन थीक हैं तो ट्रिग्नो मेट्रिक एक्वेशन थीक हैं अधिर्वाशन यहां परें एक्स यहां पर मैं इसे थीटा लिखते हूं यहां मैं थीटा लिखते हूं तो यहां पर जो वेडिया के थीटा तो इस परकार कि जो equations है उन equations को हम क्या वोलेंगे trigonometry equations ओके यहां पर solution क्या जी जोगी the value of this action the value of this theta will be solution of the equation which satisfy this equation या this equation ठीक है एक्स जो एंगल हमारा यहां पर unknown angle है एक्स या theta है या alpha है वो जो हमारे पास अंसर आएगा वो उस equation का solution होगा if that angle satisfy the given equation पिछे हमने lecture में पड़ा था कि जो जो टी रेशियों है यह after two pi इनकी value repeat होती है किस किस की sin x कॉज x सीकन एक्स को सीकन एक्स को सीकन एक्स है और जो कॉट एक्स है उनकी value repeat होती है अफ्टर पाई जब जो solution आपने find किया है यह अपने solution जो find किया है एक्स अगर इसकी value इन चार quadrant के बीच में रहेगी फास्ट सेकंड थर्ड फोर्थ तो उस solution को हम बोलेंगे कौन सा solution प्रंसिपल इसका मतला कि अगर एंगल x है तो एंगल x की value 0 से लेकर 2 पाई के बीच में अगर वेरी करती है इस कौर्टन में इस कौर्टन में इस कौर्टन क्योंकि यह चार कौर्टन की जो value 0 से start होकर 2 पाई तक रहती है इसकी जो ठीक है रेंज है तो अगर x की value 0 2 पाई की बीच में रहती है तो वो जो solution आपको मिलेगा वो क्या solution होगा principle solution ठीक है नेक्स्ट एक और solution है जर्नल solution कौन सा solution जर्नल solution क्या है कि solution इन वाल एन एक एन इंटीजर है वो इन वाल्वास में and which gives the solution of all all equations जो भी equation हमें given होगी उसकी सारे solution all solution of a given equation और उसमें n involve होगा ऐसे solutions को हम क्या कहेंगे journal solution वह आपको ऐसे मिलेंगे टू एक्स टाइप जा एंड नेक्स टाइप ठीक है इसमें n involve है that is integer positive हो सकता है यह उसमें आपको solution मिलेंगे तो उस प्रकार के solution को हम क्या कहेंगे जर्नल solution में क्या आता है कि जितने वी उस equations के solution possible है वो सारे आपको वहां पर उस जर्नल शुशन में मिल जाएंगे आप n की value vary करते जाएं आप माइनस में या प्रस में करते हैं तो आपको डिफरेंट बैल्यू मिलती रहेंगे ठीक है तो next हम इसके उपर question solve करते हैं लेकिन कुछ formula है जो आपको याद रखने है तो मैं आपको बता देता हूँ वो कौन से formula है six formula है वो आपने याद करने है जब तक आप वो formula याद नहीं करेंगे तब तक इस exercise में कोई भी question आप solve नहीं कर पाएंगे ठीक है चलिए से note कर लें फिर आगे चलते हैं तो यहाँ पर मैंने एक question लिया है that sign x is equal to root 3 upon 2 और हम find करना चाहते है इसका principle solution ठीक है इसका method क्या है ध्यान से देखना आपने sign x is equal to आपने रूट 3 upon 2 आपने देखना है कि sign का कौन सा angle है जिसकी value root 3 upon 2 है और हादी बोले 60 तो पाइवाई 3 चलिए यहां पर एक हम क्वाडर्र पी बना लेते हैं आप देखेंजिए कि sign जो है क्योंकि हमने principle solution निकालना है हमारा जो solution है वह अगर स्पोस्क्राइक से है तो जीरो से लेकर टूपाई के बीच में होना चाहिए तो यह हमारे पास जो पाइवाई 3 है यह हाया हमारा first quarter में क्या कोई और भी sign की value है जहां पर जे पॉजिटिव है साइन सेकंड में भी sign तो क्या मैं साइन पाई प्लस सारी पाई माइनस पाई वाई 3 लिए सां देख्रों साइन पाई वाई 3 की value बेटा यहां पे और साइन पाई वाई 3 की तो नहीं होता है road 3.2 और साइन पाई मानस पाई वाई 3 भी साइन पाई वाई 3 की ही value है और यह कहां पे है सेकंड क्वाई में और साइन पाई वाई 3 साइन 2 पाई वाई 3 और क्या यह दोनों एंगल इन चार क्वाईन के बीच में है जीरो एक्स की value 0 से लेकर 2 पाई की बीच में इन चार क्वाईन में लाई करने चाहिए तो देखो यह first quarter में यह कहीं और नहीं है कोई और value sign के positive सिर्फ sign जहां दो positive यह बाग्यों दो में negative होता है तो therefore x is equal to pi upon 3 और 2 pi upon 3 यह हमारी principle value है principle solution है इस trigonometry equation के लिए बाद समझाए ठीक है चलिए इसको note को रहा एक और question ले रहते हैं है ठीक है 3.4 exercise का question number first given at 10x is equal to root 3 find करना चाहते है principle and journal solution दोनों हमने solution find करने तो पहले हम find करेंगे principle solution तो root 3 की value कौन से angle की है जब 10 लेंगे हम 10 पाइव शिक्स्टी दैट इस पाइव थ्री अब 10 और कौन सी quarter में से वैली होगी पॉजिटिव कहां पे उसका सही तरीका जानने का कि आप यह देखे कि टैन पॉजिटिव कहां पे है तो हमने पाइव थ्री को लेके जाना है थर्ड में क्या मैं टैन पाइव प्लस पाइव थ्री लिसकता हूं अब यह भी लिख सकते हैं अब क्या थर्ड कॉर्ण में है लेकिन यहां पर एक दिक्कत है कि वह भी नहीं है टू पाइव थ्री माइनिस पाइव थी तो है तो थर्ड कॉर्ण नहीं लेकिन काल मैंने आपको बताया था कि टी रिश्यों कहां चेंज होती है जब टू पाइव थ्री होगा जब पाइट आपनी चीज़ों का अब यह इसे अगर सॉल्व करना चाहूं तो यह टैन का क्या बन जाएगा कोट बन जाएगा इसलिए यह नहीं होगा समझागे आप तो कि यह भी तो थार्ड कॉर्ण में था लेकिन यहां पर पाई हमारे ल ठीक है और देरफोर प्रिंसीपल स्लिशन एकस इस एकल तो पाइवई थ्री फोर पाइवई थ्री जैसे यह जनल शुश्य अब हमने फाइंड करना है जर्नल स्लूशन चलिए जर्नल स्लूशन हमने कैसे फाइंड करना है हमने क्या करना है कि जो टैन एक्स इस इक्विल टू इन दोनों में से कोई एक एंगल लेना है और हमने एंगल को चूज करना है जो को स्मॉल अंगल हो इन दोनों में स्मॉल कोन है जब भी आपने जर्नल स्लूशन फाइंड करना है तो आपको यहां पर टी रेशियो दो मिलेगी चाहिए वह नेग्टिव हो चाहिए यहां पर दो वैलिया देखो टैन पाइव थ्री टैन फोर पाइव थ्री जो है वह रूट तुरी के बराबर है अब टैन एक्स हमने इन दोनों में किसी एक के एक को लेना और जो आपको लोस्ट एंगल है हमने वह चूज करना ह अब यह मेरे पास आ गया अब यह फार्मूले आ गया अपके अरके अरम देखो यहां पर को फार्मूला है थे हैर आ एक्स-टू-टैन वाइब्स एक्टन वाइगा और इनका जो solution है वो है एक्स इस इक्विल टू एन पाइ प्लस वाइव यहां पर पाइव थरी और एंड किसी प्रूम करेंगा दिस यह जनल शुलुशन इस यह जनल शुलुशन यहां से आप प्रिंसिपल शुलुशन कर सकते हैं एन की वैलिए जिरो बूट करें इंटीजर जिरो होता है तब कितना आएगा एक्सर पाइव थरी फिर एन की वैलिए बन पूट करो थरी इंटू बन फोर पाइव जिए आगा फिर एन की वैलिए टू पूट करें इसका आपको बहुत सारे शुलुशन मिलते जाएंगे इस है ट्रीमेटी एक्विशन के अंगिनत शुलुशन है जब जब की वैलिए चेंज करते जाएंगे उन में से प्रिंसिपल शुलुशन कोंस है वह सिर्फ इसी चारों कांटन में जो लाई करते हूं जीरो से लेकर टू पाइप बीच में ठीक है समझा गया जन प्रिंसिपल शुलुशन के है और जन शुलुशन क्या है ठीक है इसे जिलू और आपने गया तो यह पर हमिसे कैसे करेंगे देखो साइन टू एक से यहां पे टू एक से यहां पे एक से इसे भी हम एक्स बना सकते हैं तू साइन एक्स इंटू कोज एक्स प्लस कोज एकल टू जिरो कोज एक्स आप कॉमल ले लिए तू साइन एक्स प्लस वान इकल टू जिरो और यह दोनों मल्टिप्लाइ कर रहे हैं आप इ तो आपको solution मिल जाएंगे तो पहले यह करते हैं कोज X equal to 0 इन 6 फार्मुलों में से देखिए कौन सा फार्मुला लगेगा second ठीक है तो sin X equal to 0 होता तो X क्या नहीं था एन पाइज कोज X 0 है तो X के आगए 2N plus 1 into pi by 2 और sin X equal to sin Y है तो हमारे पास general solution है X is equal to n pi plus minus 1 के power n into y और कोज X कोज Y है तो X is equal to n pi plus minus y यह plus minus है और 10 X is equal to n y है तो X is equal to n pi plus y और यहां पे जो n है वो Z को बिलोंग कर रहा है तो चलिए यहां पे देखिया कोज X equal to 0 तो कोज X 0 को मतलब है X किसकी एक्कुल आ गया 2N plus 1 into pi by 2 और यह किसे बिलोंग कर रहा है तो साइन प्लस 1 इसे स्वाल कर रहे हैं 2 Sine X is equal to minus 1 Sine X is equal to minus 1 by 2 और Sine X is equal to minus और 1 by 2 Sine का कौन सा एंगल है जिसकी वैडियू 1 by 2 है Sine pi by 6 मैं 30 दिगरी तो Sine X equal to minus Sine pi by 6 लेकिन हमारे पास जो फार्मुला है Sine X is equal to Sine Y पर यह माइन से चाहिए अब यह जो फंक्शन है यह नेगिटिव है अब हमने इस नेगिटिव को हटाना है हटा कैसे सकते हैं कि हम इस फंक्शन को ले जाएंगे ऐसी क्वाड़र्ट में यहां पे Sine नेगिटिव है कौन सी क्वाड़र्ट में Sine नेगिटिव है 3rd और 4th में अब 4th में ले जाना दो तरीके हैं एक तो मैथ्ड यह है कि आप तो पाइ माइनस पाइवाई 6 कर सकते हैं कि अब इस चला गया टू पाइवाई 6 साइन पाइश से चेंज ने होगा तब भी तफोर्थ में यह यहां मैं लिख दूं पाइपलस पाइवाई 7 अब भी क्या अब भी साइन चेंज ने हो इसको का या मैं माइनस कर दो तब भी जब फोर्थ कोड़ेट में है कि समझेंगे अगर एंगल के साथ माइनस लगा दो तो वह जी जो साइन है कौन सी कौटने में पहुंच जाएगा फोर्थ में तो मैं यहां पे ना जैसे आपके बुक में रिजल्ट है मैं ऐसे गर दाँ तो तिनों मैं स साइन वाई है थो आपके पास जब्सक्राइगा एक्षेश इकल टू एनँप पर सो देर फोर्स एक्षी गल टू कैया सीम्म grace पहले अगर गया हुआ है प्लस माइनस बन की बिजल और ईन तो वाई यहां पर क्या है और N किसे बिलों कर रहे हैं तो this is your answer तो हमारा यहां काम अठक जाता है जब तक हमें फार्मुला नहीं पता है ठीक है नोट करें हैं चली नेक्स देखें जी पॉस्चिन अमबर 8 सेकंट स्केर 2x इस एक्वल टू 1-102x आप सॉल्व करना चाहते हैं से तो यह देखो सीकंट स्क्वेर या तो फिर आप यह कर सकते हैं कि आप आप को भी सीकंट में चेंज करतो क्योंकि हमें एक तरहां का फंक्शिन चाहिए तब हम सॉल कर पाएंगे क्योंकि यह कॉद्ली क् सब्सक्राइब बन चाहिएगा अगर हम इसे टैन टू एक्स को भी सीकंट में कर पाएं लेकिन ऐसा को फार्मनल नहीं है लेकिन सीकंट को हम ऐसा लिख सकते हैं अब यह जो कॉस्चिन है यह सारा टैन में आ गया तो आप ऐसा करें इधर ले आएं और वन को उदर ले जाए यह और काजी टैन स्क्वेर 2X प्लस टैन 2X इस इकल टो बान माइनस 1 ठीक है इन दोनों में टैन 2X को कॉमन लिए जा सकता है तो टैन 2X प्लस 1 इस इकल टो जिरो लेकिसकते हैं तो दो फंक्शन मल्टिप्लाइब में हैं और 0 के इकल हैं तो आइधर इस फंक्शन 0 और इस 0 तो 10, 2x is equal to 0 बेटा और 10, 2x plus 1 is equal to 0 तो पहले इसे solve कर लेते हैं, फार्मला देखें 10x is equal to 0 और हमारे पास है x, यहां पर x कोण है? 2 है, तो यह आगा है n pi, n किसे बिलों कर रहा है और x is equal to n pi upon 2 और n किसे बिलों कर रहा है इसी और फर्स्ट जर्नल स्लूइशन, सेकंड देखो यहां पर 10, 2x is equal to minus 1, क्या मैं ऐसे लिसे था हूं, 10, 2x is equal to minus 10, 5y4 बेटा 1, जो 1 है, 10, 5y4 की वैली कितनी होती है, क्योंकि मुझे दोनों बराबर चाहिए तो 10, 5y4 अब यहां minus आ गया, अब 10 ढूंड़ना हमने कि कौन सी क्वादर में negative है और lost values हमने ढूंडनी है, तो second में, तो fourth में थोड़ा दूर चला जाएगा तो क्या मैं से पाई प्लस पाई वे 4 दिख सकता हूं, नहीं, चले, अब ठीक है, चले, तो 10, 2x, 10, 3, 5y4, this is your 10x is equal to 10y, और इसका जनल स्यूश है, x, x यहाँ पर कितना बेटा, और n pi, प्लस y, y यहाँ पर क्या है, और n किसे बिलोंकर है, 2 से जबाइड को सबको, x is equal to n pi upon 2, plus 3 pi upon, और n किसे बिलोंकर है, तो this is your answer, ठीक है, तो इस जो ट्रिक्न में डिकूशन है, इसमें दो अंसर हमारे पास आगे, और यहाँ पर वैसे दो नहीं है, आप एनकी वरी चेंज करते हैं, तो आपको बहुत सारे अंसर मिल जाएंगे, ठीक है, तो आप कर पाएंगे, आप मुझे लगता है कि आप इस आपको झाने से बाना कोशी कर वाउने ते़क, जय है.